खुशी और राजवीर को लेकर पहली बार माही का शौकिंग बयान खुशी और राजवीर को एडॉप्ट करने से की आइनकार? कहा लीगल एडॉप्शन जैसा कुछ नहीं हुआ है ट्रोलस के लिए माही ने दिया जबरदस्ट जवाब माही और जै आए दिन बेटी तारा और एडॉप्टेड बच्चे खुशी और राजवीर के लिए चर्चा में रहते हैं माही जै बेटी तारा के बायलोजिकल पारंट्स बनने से पहले के टेकर के बच्चे खुशी और राजवीर की परवरिश कर रहे थे आच साल की शादी के बाद 2019 में कपल ने अपने घर में बेबी गल्टारा का वेलकम किया हाल ही में माही ने के अंटर्वीड में खुशी और राजवीर के एडॉप्चिन के बारे में बात की जूम डिजिटल को दियेगय इंटर्वी। में माही ने कहा हमने राजवीर और खुशी को एडॉप्ट नहीं किया उनके पैरंट्स हैं उनके पिता हमारे साथ अभी भी काम कर रहे हैं उनकी मा है बस बात इतनी है कि वो जब से पैदा हुए है तब से हमारे पास रहे हैं वो मुझे मम्मा और जै को दर्दा कहते हैं हम एक साथ थे हम एक हैपी फैमिली की तरह थे लीगल एडॉप्शन जैसा कुछ नहीं है मुझे नहीं पता कि वो कहां से आया हाला कि माही और जै को राजवीर और खुशी के होने से काफी ट्रोलिंग का शिकार होना पड़ा है और उन पर काफी बार बच्चों के पब्लिसिटी के लिए यूज करने कारोग भी लग चुका है लेकिन माही ने कहा कि उन्हें नेगेटिव कमेंट्स के बारे में कोई परवान नहीं है उन्होंने कहा पहले शुरुवात में मुझे ये थोड़ा परिशान करता था मैं लोगों के लिए जवाब देनी के लिए नहीं हूँ उनके चहरे नहीं होते उनके फेक अकाउंट्स होते है मैं अपने भगवान पारेंट्स और हजबेंट के लिए जवाब दे हूँ वो इसे अटेंशन के लिए करते हैं वो मेरे लिए लूजर्स है क्या कहना है आपका इस खबर पर बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में and also do like, follow and subscribe to Tele Masala on Facebook, Instagram and YouTube